Hi everyone, this is your host and mentor Prem Pandey welcoming you all to Educational Hix. Came to Meri Jaan, Mast Malama. Welcome back to another exciting video of Class 9 Science. और आज के इस वीडियो में ना हम चैप्टर नंबर 8 यानी आपके फिजिक्स का पहला चैप्टर मोशन के जितने भी फॉर्मूलाज आपके चैप्टर में हैं प्लस इन फॉर्मूलाज पर बेस्ड जितने भी न्यूमेरिकल्स हम कर सकते हैं, जितने भी न्यूमेरिकल आपके एनसीईआरटी में दिए हैं ना, वो सभी हमने इस वीडियो में कवर किया है। यार ये पूरा जो सीरीज है ना वो दो अलग-अलग पार्ट्स में हम डिवाइड करेंगे। पहला वीडियो तो आप देख ही रहे हो, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम जितने फॉर्मूला है और उन फॉर्मूले पर बेस जितने भी न्यूमेरिकल्स हैं वो करेंगे। इसके अगली वाली वीडियो में आपकी जितनी भी बुक्स हैं, चाहे एस चंद चाहे एनसीईआरटी, कहीं से भी जहां से भी आपका टीचर न्यूमेरिकल्स इस चैप्टर से बना सकता है, वो सारे न्यूमेरिकल्स हम आपको अगले पार्ट में देंगे। चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, लेकिन इसके पहले हमारे जितने भी सोशल मीडिया हैंडल्स हैं आपको नीचे स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, फटाफट जाइए हमसे कनेक्ट हो जाइए, क्योंकि अगर आपको अपनी बात पहुंचानी है तो आप इन सोशल मीडिया के थ्रू अपनी रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखो लिखा गया भैया, सीधा सीधा लिखा गया है all formulas and NCERT in text numerical, मतलब जितने भी फॉर्मूला इस चैप्टर में है प्लस एनसीईआरटी की जितने भी इन टेक्स्ट न्यूमेरिकल्स हैं वो हमने सभी इस पर्टिकुलर वीडियो में कवर किया है। फटाफट स्टार्ट करेंगे इस वीडियो को। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो दबा दीजिए सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी नोटिफिकेशन आपको ऑन द स्पॉट मिल जाया करे। चलो नंबर वन फॉर्मूला जो आपके इस चैप्टर में दिया गया है वो है डिस्टेंस का। अब इससे आसान फॉर्मूला तो हो ही नहीं सकता। डिस्टेंस का मतलब क्या होता है? डिस्टेंस मतलब होता है दूरी, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है? टोटल पाथ लेंथ ट्रैवल्ड। मतलब फॉर एग्जांपल ये है चिंकू हमारा, चिंकू यहां से चलकर यहां तक जाता है तो चिंकू ने कितने डिस्टेंस ट्रैवल करी भाई? जितना ये यहां से लेकर यहां तक चला है उतनी तो डिस्टेंस कवर करी ना। फॉर एग्जांपल दो मीटर ये पूरा रोड है तो ये चिंकू कितना मीटर गया? दो मीटर गया कि नहीं गया? तो बस इसी को डिस्टेंस कहते हैं मेरे भाई। अच्छा चलो क्वेश्चन देता हूं तुम्हें इसी फॉर्मूले पर बेस और देखते हैं कि क्या आप इस क्वेश्चन को कर पाओगे। चलो ध्यान से पढ़ते हैं। A man travels from his home to market which is at the distance of 12 kilometre. चलो एक रफ डायग्राम हम यहां पर बनाते चलेंगे। एक आदमी है जो अपने घर से निकलता है, मार्केट जाता है। आ, इसके घर से लेकर मार्केट के बीच का जो डिस्टेंस है वो 12 किलोमीटर है। मान लो घर से निकलता है, मार्केट की तरफ जाता है, 12 किलोमीटर ये चल चुका है, ठीक है, 12 किलोमीटर डिस्टेंस है। फिर then market to the station, फिर ये मार्केट से निकलता है, स्टेशन की तरफ जाता है जो कि 4 किलोमीटर है, मतलब 12 किलोमीटर घर से मार्केट, मार्केट से स्टेशन 4 किलोमीटर। फिर आगे देखते हैं, and then return to home which is at the distance of 5 kilometre. अब भैया इसके बाद ये इंसान वापस अपने घर पहुंच जाता है, घर पहुंचने में ये अगेन 5 किलोमीटर चलता है। Calculate the distance travelled by the boy. अब आपको ये आदमी यहां से यहां चला, यहां से यहां चला, फिर वापस अपने घर पर गया, कितना डिस्टेंस इसने ट्रैवल किया? तो डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है? डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है? डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है total, total path length, total path length covered. भाई जितना चला है बस वही हमारा डिस्टेंस कहलाता है। तो फटाफट ऐड कर दो, पहले 12 किलोमीटर चला, फिर हमारा 4 किलोमीटर चला, फिर हमारा 5 किलोमीटर चला, टोटल कितना चला? 12 4 16, 16 5 21, मतलब भाई साहब ने टोटल 21 किलोमीटर की डिस्टेंस ट्रैवल करा है। ठीक है, समझ में आया? कोई दिक्कत तो नहीं है ना बॉस? बिल्कुल नहीं। फॉर्मूला नंबर 2, डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला क्या होता है? तुम डिस्प्लेसमेंट कैसे कैलकुलेट करोगे? चलो, डिस्प्लेसमेंट का मतलब हिंदी में होता है स्थानांतरण, सॉरी स्थानांतरण होता है, ठीक है। देखो, shortest distance between initial and final position is known as displacement. मतलब भाई साहब देखो, एग्जांपल से समझो। फॉर एग्जांपल आप यहां से चलते हो, यहां से चलते हो, यहां से चलते हो, यहां से चलते हो, यहां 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 घूम घाम के तुम यहां पहुंचते हो, ठीक है। अब आपके इनिशियल पोजीशन यानी आप जहां से चले हो और आपका जो फाइनल पोजीशन है मतलब जहां पर आप पहुंचे हो, इसके बीच का जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है that is known as what? That is known as displacement. तो डिस्प्लेसमेंट भी आप निकालना सीख जाओगे। कैसे सीखोगे? इस फॉर्मूला, इस न्यूमेरिकल से।
Hi, in this rapidly changing world जहां पर सब कुछ बदल रहा है, कोर्सेज बदल रहे हैं, पढ़ाई बदल रही है, सबसे बड़ा डाउट तो ये है कि जो आज हम पढ़ रहे हैं कहीं वो भी ना बदल जाए, कहीं वो भी हमें कल काम आना बंद हो जाए। क्या आज जो हम पढ़ रहे हैं कल वो हमें हमारे लिए पैसे कमा कर देगा या नहीं देगा? सबसे बड़ी डाउट ये है ना। तो क्यों ना कुछ ऐसा सीखें जो डेफिनेटली हमें कल पैसे कमा कर देगी। कुछ स्किल सीखते हैं, कुछ नई स्किल सीखते हैं, और वो भी अगर फ्री में मिल रही हो तो कौन नहीं सीखना चाहेगा। जी हाँ, educational Hix के 2.5 लाख सब्सक्राइबर होने पर मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही धमाकेदार कोर्स और वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आ रहा हूं। वैसे ई लर्न मार्केट की वेबसाइट पर अगर आप जाओगे तो आपको ये कोर्स लगभग 1475 रुपए का है, लेकिन मैं आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवा रहा हूं, क्योंकि भाई हमारे 2.5 लाख सब्सक्राइबर्स, 2.5 लाख मेंबर्स पूरे हुए हैं यार। तो आपको करना क्या है, नीचे फटाफट इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वेबसाइट मिलेगी, और आपको उस वेबसाइट पर क्लिक करना है। बगल में जैसा पेज ओपन होकर आ गया है ना, बिल्कुल वैसा ही पेज आपके लिए ओपन होकर आ जाएगा। आपको क्या करना है, एनरोल नाउ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप एनरोल नाउ पर क्लिक करते हो ना, तो आपको रजिस्टर करने को बोलेगा। मैंने रजिस्टर कर रखा है। रजिस्टर करने के बाद आप सीधा पेमेंट वाले ऑप्शन पे आ जाओगे। आप देख रहे हो चौदह सौ पचहत्तर रुपए का कोर्स है ये। आपको बस क्या करना है, एक कूपन कोड डालना है, एड्यू हाइक्स, एड्यू हाइक्स, ठीक है। एड्यू हाइक्स जैसे आप अप्लाई करते हो, देख रहे हो आप, ये कोर्स पूरा जीरो रुपए का हो गया है। सीधा स्टार्ट लर्निंग पर आप क्लिक करो और ये कोर्स आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। इसमें आपको लगभग 27 प्लस वीडियोस मिलेंगी, 10 आवर्स प्लस कंटेंट है और बहुत सारी एक्सपीरियंस फैकल्टीज ने ना MS Excel को बिगिनिंग लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक आपके लिए समझाया है। तो यार आप अगर 6, 7, 8, 9, 10 या किसी भी क्लास में हो ना, तो MS Excel जरूर सीख सकते हो और बिल्कुल मास्टरी कर सकते हो इसमें, क्योंकि भाई MS Excel कहीं पर भी काम आता है। आप अगर आगे चलकर अकाउंटेंट की जॉब करना चाहते हो, किसी भी कंपनी में जॉब करना चाहते हो ना, तो आपको MS Excel की जरूरत जरूर पड़ेगी। फटाफट जाओ, एफिलिएट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। मेरे कूपन कोड एड्यू हाइक्स को जरूर क्लिक करना, क्योंकि बिना कूपन कोड के आपको ये 1475 पे करने पड़ेंगे, ठीक है। फटाफट जाओ, लिंक पर क्लिक करो और
क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू ना बड़ा ही आसान है, बस आपको फिगर समझना है। फिगर आप समझ गए ना तो आपको निकालना क्या है ये आप बड़ी आसानी समझ जाओगे। कह रहा है कि भाई एक फार्मर है, moves along the boundary of a square field of side 10 metre in 40 second. Figure बनाते हैं और बहुत ही आसानी से समझते हैं। कह रहा है कि एक फार्मर है और इस फार्मर का एक खेत है, ठीक है भाई, किसान है तो खेत ही होगा ना, बिल्डिंग थोड़ी ना होगी उसके पास, ठीक है। अब बोल रहा है कि भाई ये जो किसान का खेत है वो लगभग 10 मीटर का है, मतलब 10 मीटर एक साइड, 10 मीटर एक साइड, ये देखो साइड, साइड 10 मीटर का साइड है। अब ये पूरा स्क्वायर है, स्क्वायर के ऑल साइड्स इक्वल होते हैं, मतलब सारे साइड्स इसके 10 मीटर के ही है, ठीक है, पता चल गया अब हमें। अब बोल रहा है कि भाई ये जो फार्मर है ये अपने पूरे खेत का एक चक्कर लगाता है कितने सेकंड में, 40 सेकंड में, ठीक है। अब आपको पता क्या करना है, आपको पता करना है डिस्प्लेसमेंट, मतलब, मतलब आपको ये पता करना है कि ये फार्मर यहां से चलकर 2 मिनट 20 सेकंड बाद कहां पर होता है, मतलब यहां पर अपने, अपने, अपने खेत के किस जगह पर ये 2 मिनट 20 सेकंड बाद हमें मिलेगा। 40 सेकंड में ये यहां से चलता है, यहां आता है, यहां आता है, यहां आता है, 40 सेकंड में एक चक्कर पूरे कर लेता है। तो भैया 2 मिनट 20 सेकंड में ये कितने चक्कर पूरे करेगा, मतलब कहां पर होगा ये, ठीक है। अब देखो, अब हमें इतना तो पता है कि ये फार्मर जो है वो क्या है, टोटल डिस्टेंस कितना ट्रैवल कर रहा है, डिस्टेंस ये टोटल ट्रैवल कर रहा है। इसका जो खेत है वो 10 मीटर का एक साइड है और 4 साइड होते हैं स्क्वायर में, मतलब टोटल ये लगभग 40 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है। टाइम कितना लगा रहा है भाई साहब ये, अब ये टाइम लगा रहा है 40 सेकेंड।
मतलब 40 मीटर ये 40 सेकंड में कवर कर रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब एक सेकंड में ये कितना चल रहा है? लगभग एक मीटर चल रहा है। ठीक है, अब आपसे पूछ रहा है कि दो मिनट बीस सेकंड में ये कितना मीटर चला होगा या कितना इसका डिस्प्लेसमेंट होगा। ठीक है, अब आपको पता है दो मिनट और बीस सेकंड में कितने सेकंड होते हैं टोटल? दो मिनट मतलब 120 सेकंड प्लस 20 सेकंड और प्लस कर दो तो लगभग 140 सेकंड में ये लगभग 140 मीटर पूरा करेगा। एक सेकंड में एक मीटर, तो 140 सेकंड में कितने मीटर? 140 मीटर। ठीक है, 140 मीटर मतलब 40 मीटर का एक राउंड है। 40 मीटर का जब एक राउंड पूरा करता है ये तो 140 मीटर कितना हो जाएगा? 140, फिर देखो अगेन 40 मीटर, दो राउंड पूरा कर लिया, अगेन 40 मीटर, कितना राउंड पूरा कर लिया? तीन राउंड पूरा कर लिया। अब 40, 40 और 40, 120 हो गया। ठीक है, 20 मीटर इसे और चलना है, तो अगले 20 मीटर ये 3.5 राउंड कंप्लीट कर लेगा। ठीक है भैया, तीन राउंड 40 मीटर एक राउंड चला, अगले 40 मीटर चला तो दो राउंड कंप्लीट हो गया, अगले 40 मीटर चला तो तीन राउंड कंप्लीट हो गया। अब अगला 20 मीटर चलता है तो 3.5 राउंड ही तो कंप्लीट होगा ना। ये तो है ना, हमें पता चल गया, हमें ये पता चला कि भाई साहब ये जो फार्मर है हमारा वो दो मिनट 20 सेकंड में अपने खेत का, मतलब एक चालीस सेकंड में, 140 सेकंड में वो अपने खेत का 3.5 राउंड कंप्लीट करता है। 3.5 राउंड मतलब एक राउंड यहां से यहां, फिर अगेन दो राउंड, ठीक है, अगेन तीन राउंड पूरा किया, और 3.5 मतलब यहां चला और यहीं कहीं आधे पर आके रुक गया। अब आपको केवल यहां से यहां की डिस्टेंस पता करनी है, यही आपका डिस्प्लेसमेंट होगा। ठीक है, समझ में आया? डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट का मतलब होता है भाई साहब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। ठीक है, मान लो 10 मीटर ये है, 10 मीटर ये है, 10 मीटर ये है, 10 मीटर ये है, और 2 मिनट 20 सेकंड में वो 3.5 चक्कर, 5.5 मतलब तीन, तीन राउंड पूरा लिया, एक राउंड, दो राउंड, तीन राउंड, और 3.5 कहीं यहां पर आएगा, है कि नहीं? मतलब फार्मर यहां चला, यहां पर पहुंचा 2 मिनट 20 सेकंड बाद। ठीक है, तीन राउंड कंप्लीट किया और आधा ही कंप्लीट किया था कि 2 मिनट 20 सेकंड पूरा हो गया। अब आपको डिस्प्लेसमेंट पता करना है, डिस्प्लेसमेंट आपको पता है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। अगर आपको ये साइड पता चल गई तो आपको डिस्प्लेसमेंट भी पता चल जाएगा। ये साइड कैसे पता चलेगी भाई? ये हमारा, हमारा क्या हो गया, ये हमारा बेस हो गया, ये हमारा हाइट हो गया, और ये हो गया हमारा हाइपोटेनस। फार्मूला लगा दो पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम क्या है?
हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू ब्रेथ का स्क्वायर प्लस लेंथ का स्क्वायर। ब्रेथ कितना है? 10 का स्क्वायर। लेंथ कितना है? अगेन 10 का स्क्वायर हो जाएगा हमारा कितना? 10 का स्क्वायर मतलब 100 प्लस 100 इक्वल टू कितना हो गया? 200। ठीक है, अब स्क्वायर इस साइड आएगा, हाइपोटेनस इक्वल टू, अब जब स्क्वायर इस तरफ आएगा तो ये स्क्वायर रूट हो जाएगा और 200 का स्क्वायर रूट होता है हमारा 14.14 मीटर इज द डिस्प्लेसमेंट। यही हमारा फाइनल आंसर है। मतलब ये जो फार्मर है वो 2 मिनट 20 सेकंड बाद 14.14 मीटर का डिस्प्लेसमेंट कवर किया होगा। मतलब अपने इनिशियल पोजीशन से 14.14 मीटर दूर ये 2 मिनट 20 सेकंड बाद होगा। ठीक है, समझ में आया? ये थोड़ा क्वेश्चन टेक्निकल था, मैंने आपको टेक्निकली समझाने की कोशिश करी है कि भाई पूछ क्या रहा है और आपको पता क्या करना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अपने थर्ड फॉर्मूले की तरफ। फॉर्मूला नंबर 3, और इस फॉर्मूला में हम एवरेज स्पीड निकालना सीखेंगे। आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि calculate the average speed of an object. अब अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप क्वेश्चन में क्या ढूंढोगे? केवल दो चीजें आपको ढूंढनी है क्वेश्चन में कि भाई जिस ऑब्जेक्ट का एवरेज स्पीड हमसे पूछ रहा है उस ऑब्जेक्ट ने टोटल कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है, यानी टोटल कितना दूरी वो चला है, प्लस कितने टाइम में ये डिस्टेंस ट्रेवल हुआ है। अगर आप ये दो चीज पता कर लोगे तो आप एवरेज स्पीड कैलकुलेट करना आसानी से सीख सकते हो। बस आपको इन दोनों को डिवाइड कर देना है। अब चलो क्वेश्चन देखते हैं और देखते हैं कि कैसे निकाल सकते हैं हम एवरेज स्पीड को। क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है कि भाई एक ऑब्जेक्ट है जो ट्रेवल करता है 16 मीटर 4 सेकेंड में और फिर 16 मीटर चलता है 2 सेकेंड में। मतलब ये जो ऑब्जेक्ट है ये पहले 16 मीटर चला 4 सेकेंड में, फिर अगले 16 मीटर ये चलता है 2 सेकेंड में। आपको पता करना है कि what is the average speed of the object. Average speed का फॉर्मूला क्या है? तुरंत दिमाग में लेकर आओ, total distance upon total time. फटाफट एवरेज स्पीड का फॉर्मूला लिखते हैं। Average, average speed is equal to total distance upon total time. Total distance upon total time. अब हमें क्वेश्चन में बस ढूंढना है कि भाई टोटल डिस्टेंस कितना ट्रेवल हुआ है और कितना टाइम लगाया है। टोटल डिस्टेंस सबसे पहले 16 मीटर, फिर दूसरा अगेन 16 मीटर, तो प्लस कर दो तुरंत। टोटल डिस्टेंस पता करने के लिए प्लस कर दो, 16
प्लस सिक्सटीन, ठीक है। अच्छा, टोटल टाइम कितना, पहले चार सेकेंड फिर अगेन दो सेकेंड, मतलब चार प्लस दो। अब इसको कैलकुलेट कर लो, सोलह प्लस सोलह हो गया हमारा बत्तीस और चार प्लस दो हो गया हमारा छह। काट दो इसको, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी। अब पॉइंट में आएगा ये, पूरा परफेक्टली नहीं कटेगा। अ, अगर आप इसको पूरा डिवाइड करके देखोगे तो फाइव पॉइंट थ्री कुछ यही आंसर आएगा हमारा। तो एवरेज स्पीड तो हमने यहां तुरंत निकाल लिया, आराम से इस फॉर्मूले का यूज किया और एवरेज स्पीड निकाल लिया फाइव पॉइंट थ्री मीटर पर सेकेंड, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो फाइव पॉइंट थ्री मीटर सेकेंड का minus one. So this is our average speed of this object. तो ये तो फॉर्मूला बड़ा आसान था और हमें न्यूमेरिकल भी बड़ा आसान लगा क्योंकि ये फॉर्मूला इजी है ना। चलो let's move to our next formula, formula number four. और इस फॉर्मूले में हम सीखेंगे कि भाई तुम एवरेज वेलोसिटी कैसे कैलकुलेट कर सकते हो। अब एवरेज वेलोसिटी निकालने का आपके पास दो तरीके हैं, दो फॉर्मूले हैं। अगर क्वेश्चन में आपको इनिशियल वेलोसिटी यानी गाड़ी जिस स्पीड से चली है प्लस फाइनल वेलोसिटी दोनों दिया गया है, मतलब गाड़ी जिस स्पीड से चली है और गाड़ी किस स्पीड से पहुंची है, अगर ये दोनों दिया है तो आप इस फॉर्मूले का यूज करोगे। अगर ये दोनों नहीं दिया है तो आप एक दूसरा फॉर्मूला भी यूज कर सकते हो एवरेज वेलोसिटी निकालने के लिए, और वो फॉर्मूला है total displacement upon total time, मतलब shortest distance between initial and final position upon उस शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को कवर करने में कितना टाइम लगा है। ठीक है, अच्छा थोड़ा सा मैसअप हो रहा है क्या, चलो क्वेश्चन से क्लियरिफाई हो जाएगा आपका। इस क्वेश्चन से आपको ये पता चल जाएगा कि भाई एवरेज वेलोसिटी कैसे निकाल सकते हैं हम। चलो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन कह रहा है हमारा कि Usha swims in ninety metre long pool, मतलब सबसे पहले हम एक पुल लेते हैं, एक स्विमिंग पूल है जिसकी लंबाई लगभग कितनी है, नब्बे मीटर की लंबाई है। ठीक है, अच्छा ठीक है, पूरा क्वेश्चन पढ़ते हैं अब। She covers 180 metre in one minute by swimming from one end to the other and back along the same straight path. Find the average velocity of Usha. कह रहा है कि भाई ऊषा ने नब्बे मीटर के लंबे पुल में, स्विमिंग पूल में ये तैर रही है। ठीक है, सबसे पहले इसने एक सौ अस्सी मीटर पूरा किया तैर के। एक सौ अस्सी मीटर कैसे पूरा किया?
Swimming from one end to the other, सबसे पहले वो यहां से यहां गई 90 मीटर, फिर बैक, फिर वापस यहां से यहां आ गई, तो 90 गई 90 आई, 90 90 कितना हो गया 180 मीटर डिस्टेंस है ये, डिस्प्लेसमेंट नहीं है, डिस्टेंस है ये। टोटल डिस्टेंस इसने कितना कवर किया 180 मीटर, कितने टाइम में किया 1 मिनट में किया, ठीक है। अब देखो एवरेज वेलोसिटी निकालने का हमारे पास फॉर्मूला क्या है, एवरेज वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी निकालने का हमारे पास फॉर्मूला क्या है, average velocity is equal to total displacement, total displacement, displacement, total displacement upon total time, total displacement upon total time, ठीक है। अब डिस्प्लेसमेंट कितना है, डिस्प्लेसमेंट मतलब क्या होता है, इनिशियल पोजीशन, मतलब जहां से चलना शुरू की है और जहां पर आखिर में पहुंची है, यहां से चल के यहां गई फिर वापस आ गई यहां पर, इन दोनों के बीच में दूरी, दूरी कितनी है, डिस्टेंस कितनी है, जीरो ही तो है ना। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितना है भाई, जहां से चली वहीं पर आकर पहुंच गई, तो डिस्प्लेसमेंट तो हमारा जीरो मीटर हो गया, तो डिस्प्लेसमेंट तो पता चल गया हमारा जीरो मीटर, ठीक है। टोटल टाइम कितना ली है, 1 मिनट। अब मिनट तो लिख नहीं सकते हैं, सेकंड लिखेंगे, तो एक मिनट में कितना सेकंड होता है, 60 सेकंड होता है। याद रखना कभी भी न्यूमेरिकल लगाते टाइम अगर क्वेश्चन में मिनट दिया है तो उसे कन्वर्ट करके तुम सेकंड में डाल दो, ठीक है। अब देखो आपको पता होना चाहिए कि अगर न्यूमरेटर हमारा जीरो है तो डिनोमिनेटर का कोई मतलब नहीं होता, हमारा जो फाइनल आंसर आएगा वो zero metre per second. This is our average velocity of Usha, हमने निकाल लिया। अब जीरो मीटर सेकेंड को आप ये भी लिख सकते हो, जीरो मीटर सेकेंड का माइनस वन। तो दिस इज आवर आंसर. हमने एवरेज वेलोसिटी कैलकुलेट कर लिया। हमने कौन से फॉर्मूले से किया, इस दूसरे वाले फॉर्मूले से, क्योंकि पहले फॉर्मूले के लिए हमें इनिशियल वेलोसिटी चाहिए, फाइनल वेलोसिटी चाहिए। यहां पर तो कहीं स्पीड दिया ही नहीं गया है, कहीं दिया है क्या? ये देखो डिस्टेंस दिया है, डिस्टेंस दिया है, स्पीड नहीं दिया है। तो स्पीड नहीं दिया तो भाई हम दूसरे वाले फॉर्मूले का यूज कर लिया हमने, ठीक है। तो आई होप आपको ये वाला भी न्यूमेरिकल समझ में आ गया होगा। Let's move to fifth one, formula number 5। और इस फॉर्मूले में हम सीखेंगे कि भाई साहब तुम एसिलरेशन कैसे कैलकुलेट कर सकते हो। अच्छा एसिलरेशन क्या होता है इतना तो तुम्हें पता है ना यार, बाइक में एसिलरेटर होता है, कार में एसिलरेटर होता है। जैसे ही तुम एसिलरेटर पर पांव रखते हो या हाथ से एसिलरेटर को घुमाते हो तो गाड़ी तुम्हारी एकदम फर्राटेदार भागने लगती है, एसिलरेट करने लगती है, है कि नहीं है? बस उसी को एसिलरेशन कहते हैं हम, ठीक है। अगर तुम्हें किसी गाड़ी की एसिलरेशन पता करना हुआ तो तुम कैसे पता करोगे भाई? फॉर्मूला है इसके लिए, क्या फॉर्मूला है? Change in velocity upon
Time taken. Change in velocity, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि भाई जब गाड़ी शुरू हुई थी तब इसकी वेलोसिटी कितनी थी, मतलब जब हमने गाड़ी स्टार्ट करी तब वेलोसिटी कितनी है गाड़ी की, और कुछ दूर चलने के बाद इस गाड़ी की वेलोसिटी कितनी हो जाती है, इसी को बोलते हैं चेंज इन वेलोसिटी, ठीक है। और इस वेलोसिटी को चेंज होने में कितना टाइम लगा है, इसी दोनों को डिवाइड कर दो, तुम्हारा एक्सेलरेशन पता चल जाएगा, ठीक है। Change in velocity upon time taken का ये सिंबॉलिक फॉर्मूला है, एक्सेलरेशन अपॉन ए, ठीक है। V का मतलब होता है फाइनल वेलोसिटी और u का मतलब होता है इनिशियल वेलोसिटी, मतलब गाड़ी कितने वेलोसिटी से शुरू हुई, कितने वेलोसिटी तक पहुंच गई और कितना टाइम लगा इस वेलोसिटी को चेंज होने में। This is called acceleration. Acceleration का फॉर्मूला याद रहेगा। We will do question number 5 और इस क्वेश्चन में हम एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना सीखेंगे। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला अभी जस्ट मैंने आपको बता ही दिया है। इस क्वेश्चन का जो लेवल है ना वो थोड़ा सा हाई है, बस इतना सा हाई है, बट दिमाग लगाओगे तो आपको समझ में आएगा। ये क्वेश्चन भी हमने एनसीईआरटी से ही लिया है। यस ऑफ कोर्स आपकी एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है ये, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन को पढ़ते हैं और देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है कि भाई starting from a stationary position, यानी कोई गाड़ी है जो रेस्ट पर थी, स्टेशनरी का मतलब वो खड़ी थी, ठीक है, और वहां से वो चलना स्टार्ट होती है। Rahul pedals his bicycle, sorry गाड़ी नहीं थी साइकिल थी, ठीक है। राहुल के पास क्या है, साइकिल है। Rahul pedals his bicycle to attain a velocity of 6 metre second का minus one in 30 seconds. Figure बनाते हैं, फिगर बनाते हैं। बोल रहा है कि भाई एक साइकिल है, क्या है, एक साइकिल है, ठीक है। साइकिल कुछ ऐसी तो दिखती है ना, हाँ बिल्कुल ऐसी ही दिखती है भाई। एक साइकिल है, वो साइकिल खड़ी थी, स्टेशनरी पोजीशन पर थी, और वहां से वो चलना स्टार्ट करती है और अगले 30 सेकेंड में, कितने सेकेंड में, अगले 30 सेकेंड में इस गाड़ी की स्पीड हो जाती है 6 मीटर सेकेंड का माइनस वन। मतलब जब, जब शुरू की थी तो भाई रेस्ट पर थी गाड़ी, तो रेस्ट पर थी, खड़ी थी गाड़ी, मतलब खड़ी गाड़ी की स्पीड कितनी होती है, 0 मीटर सेकेंड ही तो होती है ना। ऑब्वियसली यार कोई गाड़ी चल ही नहीं रही है तो उसकी स्पीड क्या ही होगी, कुछ नहीं होगी, जीरो होगी, ठीक है। तो अगले 30 सेकेंड में ये साइकिल जो है वो 6 मीटर सेकेंड माइनस वन की स्पीड से चलने लगती है। अब ये इसको देखकर तुम घबरा मत जाना, ये 6 मीटर पर सेकेंड ही है, ठीक है। चलो अब उसके बाद क्या होता है, then he applies brake. Oh my god, यहां इस स्पीड तक पहुंचने के बाद अपने राहुल ने साइकिल में लगाया ब्रेक, और ऐसा ब्रेक लगाया कि अगले 5 सेकंड में इस गाड़ी की स्पीड कम होकर 4 मीटर सेकंड का माइनस वन हो जाता है। मतलब 6 मीटर सेकंड माइनस वन था, ठीक है। फिर यहां से लगाता है ये ब्रेक, और ब्रेक लगाने से
अगले पांच सेकंड में इस गाड़ी की स्पीड कम होकर फोर मीटर सेकेंड का माइनस वन हो जाता है। अब आपको क्या पता करना है, आपको एक्सेलरेशन पता करना है इन बोथ द केसेस। ये जो पहला केस है, गाड़ी जीरो मीटर पर सेकेंड से स्टार्ट हुई, सिक्स मीटर पर सेकेंड तक पहुंची तीस सेकेंड में। फिर सिक्स मीटर सेकेंड से स्टार्ट हुई, चार मीटर सेकेंड कम हो गई स्पीड इसकी फाइव सेकेंड में। अब आपको एक्सेलरेशन पता करना है दोनों केसेस में, ठीक है। चलो एक एक करके पता करते हैं। सबसे पहला वाला केस जो है, आपको पता है एक्सेलरेशन का जो फॉर्मूला होता है क्या होता है। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला पीछे देखते हैं, v माइनस यू, यानी जो फाइनल स्पीड है उसको हम माइनस करेंगे इनिशियल स्पीड यानी शुरुआत की स्पीड से। फाइनल स्पीड कितनी थी, सिक्स मीटर सेकेंड। ये पहला केस है ना, पहला केस हमारा सिर्फ यहीं तक है, सिर्फ यहीं तक हमारा पहला केस है। यहां पर जो हमारा फाइनल स्पीड है वो ये है, ठीक है, फाइनल स्पीड सिक्स है, हमारा जो इनिशियल स्पीड है वो जीरो है, तो सिक्स माइनस जीरो अपॉन जितना टाइम लगा है, कितना टाइम लगा है, थर्टी, थर्टी सेकेंड्स टाइम लगा है, ठीक है। तो अब इसको कैलकुलेट करेंगे, सिक्स माइनस जीरो सिक्स होता है, थर्टी का थर्टी ही होएगा, ठीक है, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी, और वन अपॉन फाइव को जब तुम पॉइंट में कन्वर्ट करोगे तो ये जीरो पॉइंट टू आएगा, ठीक है। अब टू जीरो पॉइंट टू आएगा तो आगे यूनिट क्या होगी, आगे यूनिट क्या होगी, इसकी यूनिट थी मीटर सेकेंड, ठीक है, नीचे वाले की यूनिट थी सिर्फ सेकेंड, तो क्या हो जाएगा मीटर सेकेंड का माइनस टू, ठीक है। माइनस टू हमने क्यों लगाया है, क्योंकि ये अपॉन होता है ना, मीटर पर सेकेंड लिख दो या मीटर पर सेकेंड नहीं लगाना है तो माइनस टू लिख दो, ठीक है, दैट्स ओके। चलो तो हमारा पहले केस में जो एसिलरेशन है वो आ गया जीरो पॉइंट टू मीटर सेकेंड का माइनस टू। अच्छा, दूसरे केस में भी हम निकालते हैं, दूसरे केस में भी सेम फॉर्मूला लगाएंगे, A equal to V minus U upon T, ठीक है। v मतलब फाइनल स्पीड, दूसरे केस में जो फाइनल स्पीड है वो क्या है, फोर मीटर सेकेंड का माइनस वन, तो फोर माइनस करेंगे इनिशियल स्पीड से, इनिशियल स्पीड कितनी है इसकी, सिक्स मीटर सेकेंड का माइनस वन, तो फोर माइनस सिक्स अपॉन कितना टाइम लगा, फाइव, ठीक है, फाइव सेकेंड का टाइम लगा, तो हो गया हमारा भैया ये हो गया माइनस टू अपॉन फाइव, और माइनस टू अपॉन फाइव को जब तुम पॉइंट में कन्वर्ट करोगे डिवाइड करके, तो ये लगभग कुछ इतना आएगा जीरो पॉइंट फोर, ठीक है। और यूनिट क्या होगी, वही जो यहां पर यूनिट है, मीटर सेकेंड का माइनस टू, या आप चाहो तो आप सिर्फ इतना लिख सकते हो जीरो पॉइंट फोर मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर, माइनस नहीं लिखना है तो पर लगा दो, ठीक है। तो this is how we can calculate acceleration. Simple acceleration का फॉर्मूला है, इनिशियल और फाइनल स्पीड आपको पता होनी चाहिए, कितना टाइम लगा ये पता होनी चाहिए, आप एक्सेलरेशन बहुत आसानी से कैलकुलेट कर लोगे। Let's move to our next formula, formula number six.
इस इक्वेशन को हम फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन भी कहते हैं, और अगर इसका एक दूसरा भी नाम तुम लेना चाहो तो इसे तुम वेलोसिटी टाइम रिलेशन भी कह सकते हो। जी हाँ, वेलोसिटी टाइम रिलेशन का इक्वेशन है ये, ठीक है। क्या है इक्वेशन, क्या है फॉर्मूला, क्या है फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन? हमेशा याद रखना v equal to u plus at, v equal to u plus at, v equal to u plus at. This is our first equation of motion. V का मतलब क्या है? V is the final velocity, यानी गाड़ी जिस स्पीड से कहीं पर पहुंची है इसको हम कहते हैं फाइनल वेलोसिटी, ठीक है। U का मतलब होता है इनिशियल वेलोसिटी, यानी गाड़ी जिस स्पीड से चलना शुरू की थी। T का मतलब आपको पता है टाइम होता है। A का मतलब होता है एसेलरेशन या कांस्टेंट एसेलरेशन भी तुम कह सकते हो। इस फॉर्मूले का यूज तुम कहां करोगे भाई? मान लो कि तुम्हें फाइनल वेलोसिटी पता करना है, तुम्हें इनिशियल वेलोसिटी दिया है, एसेलरेशन भी दिया है, टाइम भी दिया है, तो तुम आराम से फाइनल वेलोसिटी पता कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, मान लो इनिशियल वेलोसिटी आपको पता करना हो, फाइनल वेलोसिटी दिया है इसने, एसेलरेशन भी दिया है, टाइम भी दिया है, तो तुम आराम से इनिशियल वेलोसिटी पता कर सकते हो। मान लो तुम्हें एसेलरेशन पता करने के लिए दे दे, टाइम दिया हो, इनिशियल वेलोसिटी दिया हो, फाइनल वेलोसिटी दिया हो, तो आप आराम से इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करके एसेलरेशन निकाल सकते हो, ठीक है। चलो क्वेश्चन देखते हैं। This is the question number 6 based on first equation of motion, और इसमें हमें क्या पता करना है? ओहो, हमें पता करना है कांस्टेंट एसेलरेशन, यानी हमें ए पता करना है, बाकी दिया गया होगा, इनकी वैल्यू दी गई होगी। पढ़ते हैं और जानते हैं, लेकिन सबसे पहले हम लिखेंगे फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या है अपना? फॉर्मूला वही है अपना, v equal to u plus at, v equal to u plus at, ये हमारा फॉर्मूला है। देखते हैं क्या क्या दिया है। सबसे पहले इसने दिया है इनिशियल स्पीड, मतलब u, u की वैल्यू इसने दे दी है। U की वैल्यू क्या है? U की वैल्यू है 1 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब उसके बाद एक कार है जिसकी इनिशियल स्पीड 1 मीटर सेकेंड है, ठीक है, और ये कार 10 मिनट तक चलती है। अच्छा, टाइम भी दे दिया है इसने, टी 10 मिनट। अब 10 मिनट को हम मिनट तो लिखेंगे नहीं, हम इसको लिखेंगे सेकंड में, ठीक है। तो सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए तुम 60 से मल्टीप्लाई करते हो, तो हमारा हो गया भैया 600 सेकंड, ठीक है। तो इसने हमें इनिशियल वेलोसिटी दे दिया, टाइम दे दिया। अब आगे देखते हैं, कह रहा है कि एक कार है जो इतनी स्पीड से चल रही है, 10 मिनट तक ये कार चलती है, उसके बाद रुक जाती है, ठीक है। अब रुकने के पहले the velocity right before it stopped was 5 metre per second. अब देखो यहां पर घुमा दिया है आपको, कह रहा है कि भाई गाड़ी 10 मिनट चलने के बाद रुक गई। आप बोलोगे यार रुक गई तो इसकी फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, इसकी फाइनल स्पीड क्या होगी, जीरो होगी। लेकिन नहीं, इसकी फाइनल वेलोसिटी यहां पर दिया इसने कि जब गाड़ी रुकी, इस रुकने के पहले इसकी स्पीड थी 5 मीटर पर सेकेंड, मतलब हमें फाइनल वेलोसिटी भी इसने दे दी है। फाइनल वेलोसिटी है 5 मीटर पर सेकेंड। अब आपको पता क्या करना है, आपको एक्सेलरेशन पता करना है, ठीक है। मैंने कहा था ना तीन वैल्यू दे दी गई रहेगी, देखो यहाँ पर इनिशियल स्पीड दे दिया, टाइम दे दिया, फाइनल वेलोसिटी दे दिया, आपको एक्सेलरेशन पता करना है। फटाफट फॉर्मूले में रखो, फाइनल वेलोसिटी क्या है, v, v है हमारा 5, ठीक है। फटाफट फॉर्मूले में रखते हैं और निकालते हैं, 5 है हमारा, ठीक है। उसके बाद क्या है, इनिशियल वेलोसिटी कितनी है हमारी, इनिशियल वेलोसिटी है 1, ठीक है, 1 है, प्लस, प्लस एक्सेलरेशन तो हमें पता करना है, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू दी नहीं गई है, टाइम की वैल्यू है एक्सेलरेशन, ये मल्टीप्लाई में है ना, हमारा टाइम है 600, ठीक है, तो ये हम कर देंगे 600। कैलकुलेट करो फटाफट, ये प्लस में है तो ये इधर आएगा, 5 माइनस 1 हो जाएगा, equal to acceleration into 600, 5 minus 1 हो गया 4, अब एक्सेलरेशन इंटू 600, तो भाई ये जब 600 इधर जाएगा तो एक्सेलरेशन की वैल्यू हो जाएगी 4 अपॉन 600, यही तो होगी ना। अब इसको तुम काटम पिट्टम करोगे तो ये क्या आ जाएगा, ये आएगा लगभग, अ, 0.0066, और यूनिट क्या होगी, यूनिट है हमारा मीटर सेकंड का ना, तो भाई एक्सेलरेशन का यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकंड का स्क्वायर होता है। क्यों? क्योंकि ऊपर भी, ऊपर की यूनिट क्या है, ऊपर की यूनिट है 5 मीटर पर सेकंड, नीचे की यूनिट केवल सेकंड है, तो सेकंड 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 का स्क्वायर, ठीक है। तो this is our final answer, this is our acceleration. देखा कितना आसान था, कितना मस्त आपका ये जो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन है ये कितना काम का है। अगर आपको इनिशियल, अ, वेलोसिटी दी है, टाइम दिया है, फाइनल वेलोसिटी दिया है, आप एक्सेलरेशन आराम से पता कर सकते हो। अगर एक्सेलरेशन भी दिया होता तो आपसे टाइम पूछ देता या ये पूछ देता या ये पूछ देता, आप आराम से कर लेते। So this is our first equation of motion. Let's move to our second equation of motion. Formula number 7 हमारा सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन भी कहलाता है और इसे हम एक शॉर्टकट नेम भी दे सकते हैं। हम अगर इसे चाहें तो हम इसे डिस्टेंस टाइम रिलेशन का इक्वेशन कह सकते हैं। जी हाँ, हम इसे डिस्टेंस टाइम रिलेशन भी कहते हैं, ठीक है। चलो, तो क्या है हमारा second equation of motion? Second equation of motion कह रहा है भाई साहब अगर तुम्हें एस यानी डिस्टेंस निकालना है तो तुम ut plus half A T square ये फॉर्मूला यूज कर सकते हो, और यही फॉर्मूला हमारा सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन भी कहलाता है। जी हाँ, फिर से याद कर लो, s equal to U T plus half A T का square, s equal to U T plus half A T का स्क्वायर, ठीक है। S को हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं, u को आपको पता है इनिशियल वेलोसिटी कहते हैं, t फॉर टाइम कहते हैं और a फॉर एक्सेलरेशन कहते हैं, ठीक है। अब इस फॉर्मूले का यूज हम कहां करेंगे, अगर हमें डिस्टेंस निकालना हुआ, बाकी वैल्यूज दी गई हैं, तो हम आराम से यहां से डिस्टेंस निकाल सकते हैं, ठीक है। या आपको डिस्टेंस दिया गया है, इसमें से कोई एक वैल्यू नहीं दी गई है तो आप वो निकाल सकते हो। चलो हम क्या करेंगे, हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन, और क्वेश्चन नंबर सेवन में हम फॉर्मूला नंबर टू यानी जो सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन है इसको अप्लाई करेंगे। चलो कह रहे हैं कि भाई अ कार एसिलरेट, ये भी क्वेश्चन आपकी NCERT का ही है, ठीक है। A car accelerates uniformly from 18 kilometre hour to 36 kilometre per hour in 5 seconds, calculate the acceleration और दूसरा distance covered by the car in that time, ठीक है। आपको सबसे पहले एसिलरेशन निकालना है, तो भाई सबसे पहले हमें एसिलरेशन निकालना है। एसिलरेशन का फॉर्मूला होता है a equal to v minus u upon t। V का मतलब क्या है? V का मतलब है हमारा फाइनल वेलोसिटी। फाइनल वेलोसिटी क्या है? ये है हमारी इनिशियल वेलोसिटी और ये है हमारी फाइनल वेलोसिटी। फाइनल वेलोसिटी मतलब 36 किलोमीटर पर आवर दिया गया है, यही तो है ना फाइनल वेलोसिटी। ये देखो 36 किलोमीटर पर आवर। अब किलोमीटर पर आवर है, आप इसको मीटर पर सेकेंड में चेंज करोगे। सिंपल सा है, अगर किसी भी किलोमीटर आवर को आपको मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना है ना, तो मल्टीप्लाई कर दो फाइव अपॉन एटीन से, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, एटीन वन जा एटीन, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, फाइव टू जा टेन, मतलब टेन मीटर पर सेकेंड ये है हमारी फाइनल वेलोसिटी। अच्छा, इनिशियल वेलोसिटी क्या है? ये है हमारा 18 kilometre per hour. Initial velocity क्या है हमारी? 18 किलोमीटर पर आवर। आप इसे मीटर पर सेकेंड में जब चेंज करोगे तो आपको फिर से वही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा फाइव अपॉन एटीन से, ठीक है। आप याद रखना, अगर कभी भी आपको किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में चेंज करना हुआ तो फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। फाइव अपॉन एटीन से अगर हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे, एटीन एटीन कट जाएगा, हमारा क्या आ जाएगा, फाइव मीटर पर सेकेंड। तो फाइनल वेलोसिटी पता हो गई, हमारी इनिशियल वेलोसिटी पता हो गई, टाइम कितना दिया है फाइव सेकेंड। फटाफट एसिलरेशन निकालते हैं। फाइनल वेलोसिटी कितनी है टेन, ठीक है, तो टेन हो गया, माइनस फाइनल वेलोसिटी के बाद इनिशियल वेलोसिटी दिया है फाइव, तो फाइव टेन माइनस फाइव और टाइम है हमारे पास फाइव सेकेंड का, ये हो गया लगभग फाइव अपॉन फाइव कट जाएगा, ये हो जाएगा हमारा वन मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। ये है हमारा एसिलरेशन। एसिलरेशन हमने पता कर लिया यहां पर, ठीक है। अब हम पता करेंगे डिस्टेंस। डिस्टेंस का फॉर्मूला मैंने बताया है, अगर आपको डिस्टेंस निकालना हुआ तो ut plus half A T square, ये फॉर्मूला यूज करोगे, ठीक है। चलो, तो एसिलरेशन हमें पता है, हमें फाइनल वेलोसिटी भी पता है, इनिशियल वेलोसिटी भी पता है, टाइम भी पता है और एसिलरेशन भी हमने पता कर लिया। अब हम सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन का यूज करेंगे और निकालेंगे डिस्टेंस। एक बार सारे वैल्यूज यहां पर लिख दो। फाइनल वेलोसिटी कितनी थी हमारी? फाइनल वेलोसिटी थी
10 मीटर पर सेकेंड। इनिशियल वेलोसिटी यानी u कितनी थी, u थी हमारी 5 मीटर पर सेकेंड। टाइम कितना था हमारा, टाइम है हमारे पास 5 सेकेंड का, ठीक है, टाइम हमारे पास 5 सेकेंड का है और एसिलरेशन हमने कैलकुलेट कर लिया, एसिलरेशन था हमारा 1 मीटर सेकेंड का स्क्वायर, ठीक है। अब चलो डिस्टेंस का वाला फॉर्मूला रखते हैं, s equal to U T plus half A T का स्क्वायर, ठीक है। अब देखो फटाफट रखना स्टार्ट करते हैं। इनिशियल वेलोसिटी u, u है हमारा 5, multiply by t, t for time, time भी है हमारे पास 5, ठीक है, प्लस हाफ, हाफ हो गया। अब उसके बाद ए टी, ए हमने निकाला है 1, ठीक है, मल्टीप्लाई कर दो 1 से, ठीक है। उसके बाद टाइम कितना है हमारे पास, टाइम है 5 और 5 का स्क्वायर करना है यहाँ पर ना, तो भाई हमारे पास 5 का स्क्वायर करना है, बस इसी को कैलकुलेट कर लो, आपका डिस्टेंस निकल जाएगा। 5 इंटू फाइव हो गया 25, 25 प्लस हाफ, ठीक है, मल्टीप्लाई बाई 5 का स्क्वायर हो जाता है 25, ठीक है, और 1 तो मान लो कुछ है ही नहीं। अब हो गया, आ गया आपका 25 प्लस 2 1 जा 2 और 25 कट करोगे तो 12.5 आएगा, ठीक है। 2 को जब तुम 25 से डिवाइड करोगे तो 12.5 आएगा। नाउ हमारा आ गया 25 plus 12.5 is equal to 37.5 metre. ये है हमारा क्या डिस्टेंस। आराम से हमने फॉर्मूले का यूज किया और हमने निकाल लिया डिस्टेंस। डिस्टेंस इज 36.5 मीटर। तो सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन को भी आप अप्लाई करके देख सकते हो। यहाँ पर एसिलरेशन का तो फॉर्मूला हमें पहले ही पता था, ठीक है। नाउ फॉर्मूला नंबर 8 हमारा थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन है और थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन क्या कहता है? थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन कह रहा है कि भाई साहब v square minus u square equal to two A S. अब इस फॉर्मूले का यूज करके तुम फिर से डिस्टेंस ही निकाल सकते हो। पिछला जो सेकंड फॉर्मूला था, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन, उसमें भी हम डिस्टेंस निकाल सकते थे, यहां भी तुम डिस्टेंस निकालोगे, लेकिन ये फॉर्मूला थोड़ा इजी है, ठीक है। पहला वाला जो फॉर्मूला था, आप देखो, आप इसमें अपॉन अपॉन था और स्क्वायर भी था, तो थोड़ा सा दिक्कत होगा डिस्टेंस निकालने में। बट जो थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन है, आप इसको अप्लाई करके आसानी से डिस्टेंस निकाल सकते हो, या डिस्टेंस दिया है तो एसिलरेशन निकाल सकते हो, ठीक है। तो आपको ये तो पता है कि v का मतलब क्या है, फाइनल वेलोसिटी, u का मतलब क्या है, इनिशियल वेलोसिटी, और as तो पता ही होगा, एसिलरेशन और डिस्टेंस, ठीक है। तो यह है हमारा थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। इस इक्वेशन ऑफ मोशन से हम डिस्टेंस निकाल सकते हैं। V
V square minus U square equal to two A S. अब फर्क क्या है? बस इतना सा फर्क है कि थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन में तुम्हें टाइम की जरूरत नहीं पड़ती, मतलब अगर क्वेश्चन में तुम्हें टाइम नहीं भी दिया है तब भी तुम डिस्टेंस निकाल सकते हो, लेकिन जो सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन है इसमें टाइम की जरूरत पड़ती है, बस इतना ही फर्क है, ठीक है। चलो थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन पर बेस्ड एक क्वेश्चन है, क्या कहता है? कह रहा है कि भाई साहब a train starting from rest, याद रखना एक ट्रेन है जो रेस्ट से स्टार्ट हो रही है। अब रेस्ट से स्टार्ट हो रही है तो इसकी जो इनिशियल वेलोसिटी होगी वो जीरो होगी, मतलब अगर कोई गाड़ी खड़ी है तो भाई आसानी से हम कह सकते हैं कि उसका स्पीड उस समय कितना होगा, जीरो मीटर पर सेकेंड होगा, ठीक है। अब ये गाड़ी जो है पांच मिनट के बाद बहत्तर किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलने लगती है, मतलब हमें फाइनल वेलोसिटी भी दे दिया है। फाइनल वेलोसिटी कितनी है, सेवेंटी टू किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अब सेवेंटी टू किलोमीटर पर आवर को तुम्हें मीटर पर सेकेंड में चेंज करना है, क्या करोगे, वही हमारा मल्टीप्लाई कर दो फाइव अपॉन एटीन से, फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई करते ही हमारा ये किलोमीटर आवर मीटर पर सेकंड में चेंज हो जाता है, ठीक है। तो एटीन वन जा एटीन, एटीन फोर जा सेवेंटी टू और फाइव फोर जा ट्वेंटी, हमारा आ गया ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। ये हमारी फाइनल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी मिल गई, फाइनल वेलोसिटी मिल गई, टाइम भी दिया है पांच मिनट, टी इक्वल टू कितना है, टी इक्वल टू हमारे पास है फाइव मिनट। अब हमें कैलकुलेट क्या करना है ये देखो, ठीक है। हाँ अच्छा पांच मिनट है ना, मिनट है तो मिनट को तुम सेकंड में चेंज करोगे, सेकंड में चेंज करने के लिए मल्टीप्लाई कर दो सिक्सटी से, फाइव इंटू सिक्सटी हो जाता है हमारा, कितना हो जाएगा, छह पच्चीस तीस, यानी तीन सौ सेकेंड। तो हमारे पास टाइम भी है, फाइनल वेलोसिटी भी है और इनिशियल वेलोसिटी भी है। अब हमें क्या करना है, assuming that acceleration is uniform, आपको पता करना है एसिलरेशन सबसे पहला, ठीक है। तो सबसे पहले एसिलरेशन ही पता करते हैं। एसिलरेशन का फॉर्मूला क्या है, मेरे साथ बोलो, v minus u upon t, यानी final velocity minus initial velocity upon time taken, ठीक है। अब फाइनल वेलोसिटी क्या है, v ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी कर दोगे, माइनस इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, जीरो है, तो जीरो कर दोगे, अपॉन टाइम कितना है, तीन सौ सेकेंड, ठीक है, तीन सौ सेकेंड। तो भाई हम इसको करेंगे तो ट्वेंटी में से जीरो गया, बच गया ट्वेंटी अपॉन थ्री हंड्रेड, ठीक है, जीरो जीरो कट गया और टू वन जा टू, टू फिफ्टीन जा, यानी एसिलरेशन हमारा निकल कर आया one upon fifteen, one upon fifteen metre second का स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि एसिलरेशन का जो यूनिट होता है वो स्क्वायर होता है, सेकंड का स्क्वायर, ठीक है। तो हमारा एसिलरेशन हमने निकाल लिया, पहली चीज तो निकल गई, हमें एसिलरेशन पता करना था, वैल्यू दी गई है, v दिया गया है, u दिया गया है, टाइम दिया गया है, आराम से हमने कैलकुलेट करके एसिलरेशन निकाल लिया। अब हमें डिस्टेंस पता करना है थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन का यूज करके, ठीक है। हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी है 0 मीटर पर सेकेंड, फाइनल वेलोसिटी है 20 मीटर पर सेकेंड, टाइम है 300 सेकेंड, एसेलरेशन भी दिया है वन अपॉन फिफ्टीन मीटर सेकेंड का स्क्वायर। अब हम थर्ड फॉर्मूले का यूज करेंगे, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन का, और निकालेंगे डिस्टेंस, ठीक है। एक बार सारे फॉर्मूले यहां पर लिख दो, सारे वैल्यू यहां पर लिख दो। हमारा इनिशियल वेलोसिटी कितना था, रेस्ट से गाड़ी स्टार्ट हुई है मतलब 0 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। हमने फाइनल वेलोसिटी कितना निकाला था, हमने फाइनल वेलोसिटी निकाला था 20 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। टाइम हमने निकाला था 300 सेकेंड, 300 सेकेंड। एसिलरेशन अभी हमने कैलकुलेट किया वन अपॉन फिफ्टीन मीटर सेकेंड का स्क्वायर, ठीक है। अब डिस्टेंस का फॉर्मूला यूज करो। हमारा थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन क्या है, two A S equal to V square minus U का स्क्वायर, ठीक है। वैल्यू रखो फटाफट, 2, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई एसिलरेशन, एसिलरेशन कितना है वन अपॉन फिफ्टीन, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई डिस्टेंस, डिस्टेंस तो हमें निकालना है, ये तो पता नहीं है हमें, ठीक है, इक्वल टू वी का स्क्वायर, वी क्या है 20 है, 20 का स्क्वायर, ठीक है, माइनस यू का स्क्वायर, यू कितना है 0 है। कैलकुलेट करते जाओ, आपको निकल जाएगा, आपका जो डिस्टेंस है वो आ जाएगा, ठीक है। अब देखो टू अपॉन फिफ्टीन हो गया, ये टू अपॉन फिफ्टीन हो गया, multiplied by S equal to two, twenty का स्क्वायर हो गया 400, और जीरो का मतलब तो कुछ होता ही नहीं है, ठीक है। अब एस इधर ही रहेगा और ये जो फिफ्टीन अपॉन टू इधर मल्टीप्लाई में है वो उधर जाकर 400 मल्टीप्लाइड बाई 15 ऊपर आ जाएगा और 2 चला जाएगा नीचे, ठीक है। तो टू वन जा टू, टू, टू हंड्रेड जा होता है 4, ठीक है। अब इसको 200 को 15 से मल्टीप्लाई करोगे तो तुम्हारा कितना आ जाएगा, लगभग थ्री थाउजेंड, 3000 मीटर, यानी डिस्टेंस हमारा हो गया 3 किलोमीटर। 3000 मीटर को हम 3 किलोमीटर भी तो लिख सकते हैं ना। So this is the formula which we can use to calculate the distance. तो ये हमारा थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन था। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। Let's move to our next and ninth formula. इस फॉर्मूले से तुम क्या पता कर सकते हो, वेलोसिटी पता कर सकते हो। किस चीज की वेलोसिटी? अगर कोई ऑब्जेक्ट गोल गोल घूम रहा है तो इसकी स्पीड पता करने के लिए हम इस फॉर्मूले का यूज करते हैं 2 पाई आर अपॉन टी, ठीक है, याद रहेगा। अगर आपको कोई कह दे कि मान लो कोई गाड़ी है वो सर्कुलर मोशन में घूम रही है, ठीक है, तो सर्कुलर मोशन में घूमने के बाद इसकी स्पीड तुम्हें पता करना हो या वेलोसिटी पता करना हो तो तुम इस फॉर्मूले का यूज करोगे 2 पाई आर अपॉन टी, ठीक है। चलो इसके बेस पर हम एक फॉर्मूला लगाते हैं। This is our 10th question, numerical का 10th क्वेश्चन है। Calculate the speed of a body performing uniform circular motion along a circle of radius r with a time period of t। कह रहा है कि भाई एक बॉडी है, एक कोई कार है या कोई भी है, ठीक है, वो क्या कर रहा है, वो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में घूम रहा है, मतलब गोल गोल घूम रहा है। और इस सर्कल की जो रेडियस है, रेडियस किसे कहते हैं पता ही है ना, आधे, आधे को हम रेडियस कहते हैं। इसकी जो रेडियस है वो आर है, और टाइम मतलब इसको एक चक्कर लगाने में जितना टाइम लग रहा है वो कितना है, टी टाइम लग रहा है, ठीक है। आपको क्या कैलकुलेट करना है, स्पीड कैलकुलेट करना है। तो हमने अभी आपको बताया, अगर आपको स्पीड कैलकुलेट करना हुआ तो two pi R upon time T डाल दो। यहां पर आर रेडियस की वैल्यू दी नहीं गई है, बस आर दिया गया है, तो आप सीधा two pi R upon T, यही हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहां पर वैल्यू नहीं दी गई है, बस आर और टी दिया गया है, ठीक है। अगर आपको रेडियस की वैल्यू दी गई रहती तो आप यहां पर रख देते, टाइम की वैल्यू दी गई रहती तो आप यहां पर रख देते और आसानी से निकाल लेते। So this is our whole formula of this chapter. Motion chapter में आपके जितने भी फॉर्मूले थे और उन फॉर्मूलाज पर बेस्ड जो भी न्यूमेरिकल था वो हमने यहां पर कर लिया। नेक्स्ट पार्ट जो इस सीरीज की होगी उसमें आपको सभी न्यूमेरिकल्स, कहीं से भी जो न्यूमेरिकल्स मोशन चैप्टर से बन सकते हैं वो हम कवर करेंगे। Thank you so much for watching this video. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना यार, चैनल को शेयर करो दोस्तों, क्योंकि इस चैनल को बढ़ाना है यार, और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को जरूर प्रेस करो। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए सत श्री अकाल, जय हिंद, टेक केयर।